नमस्कार, जय श्री कृष्णा। मैं SHIVANI ASTRO channel में राकेश आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं। और आज जैसे कि आपको मालूम है कि हम लोग दशाफल अध्याय पढ़ रहे हैं, डिफरेंट ग्रहों की दशा के फल पढ़ रहे हैं कि कैसे दशा में देखते हैं उन ग्रहों के फलों को, और शनि तक हम लोगों ने कंप्लीट कर लिया है। तो आज हम बुध की महादशा के फल और केतु की महादशा के फल को देखेंगे कि ये ग्रह अपनी दशा में कैसे फल देते हैं। तो जैसा कि मैंने पहले भी आपको बताया था कि ऋषि पाराशर से मैत्रेय यही पूछ रहे हैं कि भाई सर आप बताइए कि बुध की महादशा के फल कैसे जाएंगे। तो वो बता रहे हैं कि अब मैं चंद्र बुध, चंद्रपुत्र बुध की महादशा के फल कहता हूं, जिसे कुमार ग्रह से संज्ञा से भी विभूषित किया गया है। आपको जानते ही हैं कि राजकुमार के नाम से संबोधित किया गया है बुध ग्रह को। तो वही पाराशर ऋषि कह रहे हैं कि अब चंद्रपुत्र की बुध की महादशा के फल को वो बता रहे हैं। वो क्या बताते हैं? वो कहते हैं स्वच्छ स्व क्षेत्र संयुक्त केंद्र लाभ त्रिकोण के, यानी उच्च राशि में हो, स्व राशि में हो, स्व क्षेत्र में हो, संयुक्त अच्छे ग्रहों से संयुक्त हो, केंद्र लाभ त्रिकोण में हो, केंद्र लाभ और त्रिकोण भाव में हो, मित्र क्षेत्र समायुक्त मित्र क्षेत्र में हो, सौम्य दाये महत सुखम, ऐसे केस में बहुत अच्छा सुख मिलता है, धन मिलता है, धान्य मिलता है और सुख की प्राप्ति होती है। अगर बुध केंद्र त्रिकोण और लाभ भाव में हो, उच्च का हो, स्व राशि का हो या मित्र राशि का हो, तो धन धान्य का लाभ होता है, सौम्य बहुत ज्यादा सुख मिलता है। धन धान्यादि लाभम च सत्कीर्तन धन संपदाम, यानी धन्य धान्य का लाभ होता है, संकीर्तन की प्राप्ति होती है, अच्छी लोगों की संतों की प्राप्ति, संतों की संगति प्राप्ति होती है, अच्छी जगह की अच्छे लोगों से दोस्ती होती है। ज्ञानाधिक्यम यानी ज्ञान प्राप्त होता है। नृप प्रीतम, नृप प्रीतम मीन्स कि राजा की कृपा प्राप्त होती है। अब राजा तो आप रहे नहीं, लेकिन आप लगा लीजिए कि आप अपनी किसी कंपनी में सर्विस करते हैं तो उस कंपनी के अंदर आपके बॉस से, आपके सीईओ से आपको बहुत इंपॉर्टेंस मिलती है। सत्कर्म गुण वर्धनम, सत्कर्म बढ़ते हैं आपके, अच्छे कर्म बढ़ते हैं आपके। तो चंद्रमा का, बुध का ये दशाफल उन्होंने बताया है कि बुध के केंद्र त्रिकोण लाभ भाव में होने से और मित्र क्षेत्र होने से कितने अच्छे फल मिल जाते हैं। उसके बाद यही इसमें कहा गया है कि बुध उच्च राशिस्थ हो, स्वय राशिस्थ हो, केंद्रस्थ हो, त्रिकोणस्थ हो, मित्र राशि में हो, तो सुख, धन लाभ, समृद्धि, लोकप्रियता, उच्च शिक्षा की प्राप्ति, सद्गुणों में वृद्धि, राजा से सम्मान, सत्कर्मों में अभिरुचि, पत्नी व पुत्र का सुख, ये अच्छा स्वास्थ्य, संतुष्टि, स्वादिष्ट भोजन एवं व्यापार में लाभ प्राप्त होता है। तो ये बुध के लिए जरूरी है कि बुध इन भावों में अगर है तो ये सब पूर्ण फलों की प्राप्ति होती है। लेकिन इसके विपरीत बुध महादशा के अशुभ फल भी होते हैं। अगर बुध कैसे हो, पाप ग्रह युते द्रष्टे राजद्वेषम मनोरुजम बंधुजन विरोधम च विदेश गमनम लभते।
पाप ग्रह युत, अगर पाप ग्रह के साथ युत हो, द्रष्ट हो, तो राज द्वेष होता है, तो परेशानी होती है, कलह होती है, बंधुजनों से विरोध होता है, अपने स्वजन जो होते हैं उनसे विरोध होता है, अपने मित्रों से विरोध होता है, विदेश गमन होता है, विदेश जाते हैं। तो विदेश जाना पहले जमाने में आप जानते हैं कि अच्छी बात नहीं मानी जाती थी। विदेश जाना एक तरीके से दंड का पात्र माना जाता था कि आदमी को देश निकाला दे दिया, वो विदेश जा रहा है। आज के जमाने में विदेश वाला बहुत अच्छा हो गया, लेकिन ये है कि बुध की महादशा में ये सब चीजें की प्राप्ति होती है। अगर पाप ग्रह से युक्त हो, द्रष्ट हो, तो राज द्वेष का प्राप्त होता है, बंधुजनों से विरोध होता है, स्वजनों से विरोध होता है, मित्रों से विरोध होता है, विदेश गमन का लाभ होता है, विदेश गमन जाने की बात होती है। पर प्रेष्यम च कलहम मूत्र प्रच्छानमम दय भयम, यानी कलह होती है, मूत्र रोग होता है ऐसे केस में। षष्ठा अष्टमय व्यय सौम्य लाभ भोगार्थ नाशनम, यानी षष्ठा मीन्स छठा भाव, अष्ट मीन्स आठवां भाव एवं व्यय भाव, छठे आठवें बारहवें भाव में अगर ये हो तो लाभ का नाश होता है, आय का नाश होता है। अगर बुध छठे आठवें और बारहवें भाव में हो तो आय का नाश होता है, वात पीड़ा होती है, धन का नाश होता है और राजा की तरफ से चोरी का इल्जाम लग सकता है, मतलब आपके ऊपर कलंक लग सकता है। ये इसके अंदर देखने वाली बात है। तो यदि बुध पाप ग्रह युक्त हो, दृष्ट हो, तो जातक को विदेश यात्रा, मानसिक भय, सहोदरों और स्वजनों से विवाद आदि की प्राप्ति होती है। जातक को मूत्र रोग से पीड़ित हो सकता है। यदि बुध छठे आठवें और बारहवें भाव में स्थित हो तो आय की हानि होती है, धन की हानि होती है, जैसे बताया, पीलिया एवं जोड़ों के दर्द से वो परेशान हो सकता है। इसके अतिरिक्त जातक को सरकार, चोरी, अग्नि आदि का भय, ये सब चीजें लगी रहती हैं। तो बुध का छठे आठवें बारहवें में होना और पाप ग्रहों से ग्रस्त होना या पाप ग्रहों के साथ संयुक्त होना अच्छा नहीं है। तो अगर ये ऐसा होगा तो इस तरह की प्रॉब्लम्स आपको हो सकती है बुध की दशा में। इसके बाद आते हैं हम लोग केतु दशा के फल। इसके बाद ऋषि पाराशर केतु की दशा के फल बताते हैं। वो कहते हैं कि, कि अब मैं केतु दशा के फल कहता हूं जिसे सिर विहीन ग्रह की संज्ञा दी गई है। केतु दशा के फल के बारे में वो क्या बोलते हैं? केंद्रे लाभे त्रिकोणे वा शुभो राशो शुभेक्षिते स्वच्छो वा शुभ वर्गे वा राजप्रीतम मनोनुगम। केंद्र में हो, लाभ में हो, त्रिकोण भाव में हो, शुभ राशि में हो, केंद्र में हो, लाभ भाव में हो, त्रिकोण में हो और शुभ राशि में हो, उच्च का हो या शुभ वर्गों में हो, तो ऐसे में राजा की प्रीति प्राप्त होती है, यानी कि आपको सम्मान प्राप्त होता है, आपको धन धान्य प्राप्त होता है, आपको सुख प्राप्त होता है।
तो ये इसके अंदर बहुत अच्छा है आपका देखने का। तो केतु अगर केंद्र भाव में है, एकादश भाव में है, त्रिकोण भाव में है, लाभ भाव, एकादश भाव, लाभ भाव तो एकादश भाव हो गया, केंद्र भाव और त्रिकोण भाव में अगर केतु बैठा है शुभ राशि में, शुभ वर्गों में है, तो जातक को राजप्रिय, राजा अच्छा खासा बड़ा एडमिनिस्ट्रेटर होता है, उसे वाहन का सुख मिलता है, संतान का सुख मिलता है, यात्रा का सुख उसे मिलता है। केतु केतु की दशा में जातक को पत्नी एवं संतान से सुख एवं पशु लाभ मिलते हैं, हर तरह की चीजें प्राप्त होती हैं, सुख प्रदान होता है। जो सीईओ है कंपनी के, जो कंपनी में आपके, जिस कंपनी में आप काम करते हैं उस कंपनी की तरफ से आपको सम्मान मिलता है, रिकॉग्निशन मिलती है कंपनी की साइड से, आपको व्हीकल्स प्राप्त होते हैं, वाहन प्राप्त होते हैं। तो ये एक बहुत अच्छा है यदि केतु आपका केंद्र, त्रिकोण, लाभ भाव में हो और शुभ राशि में हो तो आपको बहुत फायदा मिलता है, धन धान्य की प्राप्ति होती है, सम्मान मिलता है, हर जगह से सम्मान मिलता है। इसके विपरीत यदि केतु केतु इसके विपरीत, इसके साथ साथ अभी इसमें एक चीज और भी है कि इसी के साथ साथ केतु अगर तीसरे, छठे और ग्यारहवें भाव में हो तो अपनी दशा में सुख प्रदान करता है। एक तो केंद्र त्रिकोण भाव तो हो ही गया, लाभ भाव को उसमें कंसिडर किया था तो लाभ भाव वहां भी आ गया। उसके अलावा तीसरे और छठे भाव में भी केतु लाभ प्रदान करता है अगर तीसरे में और छठे भाव में केतु हो। जैसे कि बताया गया है कि छठे भाव में नॉर्मली तीसरे और छठे भाव में जो पाप ग्रह होते हैं उनके कारकत्व की में वृद्धि हो जाती है, उनके कारकत्वों में वृद्धि हो जाती है जो पाप ग्रह होते हैं। तो इसलिए केतु तीसरे और छठे भाव में भी अच्छा काम करेगा। एकादश भाव का तो हमने ऊपर नाम ले ही दिया, तो वहां सुख प्रदान करेगा, जा राजा को, जातक को राजा से लाभ मिलेगा, मित्रों से स्नेह मिलेगा, विकल्प की प्राप्ति होगी, वाहन आदि की प्राप्ति होगी। लेकिन अगर केतु पाप ग्रह के साथ बैठा हो, केतु पाप ग्रह, पाप ग्रह मीन्स नैसर्गिक पाप ग्रह जो हमारे हैं, सूर्य, मंगल, शनि, राहु के केतु जो हमारे ये हैं, ये पाप ग्रह कहलाते हैं। यदि केतु पाप ग्रह के साथ बैठा हो या पाप ग्रह से युत हो या उनके साथ दृष्ट हो, पाप ग्रह के साथ बैठा हो, पाप ग्रह से दृष्ट हो या दूसरे, आठवें और बारहवें भाव में बैठा हो, तो ऐसे केस में दूसरा भाव किसका है? स्वजनों का भाव है। स्वजनों से, सहोदरों से सबसे झगड़ा होता है, धन की हानि होती है, क्रोध होता, क्रोध आता है बहुत ज्यादा और रोग, रोग से पीड़ा होती है, रोग होता है। तो ये जरूरी है कि ये चेक कर लें कि केतु आपका पाप ग्रह युक्त तो नहीं है या पाप ग्रहों से ग्रस्त तो नहीं है तथा तीसरे, दूसरे, आठवें और बारहवें भाव में स्थित ना हो केतु। अगर ऐसा है तो हानि होती है, धन हानि होती है, स्वजनों की हानि होती है, अपने अपने लोगों से लड़ाई झगड़ा होता है, क्रोध आदमी को आता है। तो ये केतु की दशा का फल है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है, जिसको याद रखना जरूरी है। अब हम शुक्र की महादशा का फल बोल देते हैं, ये लास्ट इसमें आता है जो दशाओं में आता है। शुक्र की महादशा के बारे में ऋषि पाराशर कहते हैं, अब मैं उस शुक्र के दशाफल कहता हूं जो सभी प्राणियों में व्याप्त मद रूप है तथा जिसे दैत्य गुरु कहा जाता है। जैसे जानते हैं कि शुक्र जो है वो कामनाओं का कारक है, इसलिए उसको मदरूप कहा गया है कि वो दैत्य गुरु तो है ही। ये भी जानते हैं कि दैत्यों के गुरु थे शुक्र जो थे शुक्राचार्य, तो दैत्यों के गुरु हैं, मद रूप हैं, ये आदमी को लग्जरी देते हैं, आदमी को कामनाएं देते हैं, इच्छाएं देते हैं, तो इसलिए इनको मदरूप भी कहा गया है। इसमें कहा गया है यदि शुक्र उच्च राशि में हो, स्व राशि में हो, केंद्र में हो, उच्च राशि में हो, स्व राशि में हो, केंद्र में हो, तो जातक को राजपद की प्राप्ति यानी कि बड़ा अच्छी पोजीशन मिलती है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर। वाहन, वस्त्र, आभूषण आदि की प्राप्ति होती है, वाहन मिलता है, वस्त्र बढ़िया अच्छे वस्त्र मिलते हैं, ब्रांडेड आभूषण मिलते हैं, अच्छा भोजन मिलता है, रिकॉग्निशन मिलती है ऑर्गेनाइजेशन के अंदर, घर में लक्ष्मी की कृपा होती है, धन धान्य मिलता है तथा ऐश्वर्य मिलता है। यदि शुक्र उच्च की राशि में हो, स्व राशि में हो और केंद्र में हो, तो ये सारे फल मिलते हैं। जातक को धन धान्य की प्राप्ति होती है, घर में लक्ष्मी की कृपा होती है, ऐश्वर्य की प्राप्ति होती है। यदि शुक्र त्रिकोण में हो तो धन, भवन, पुत्र पौत्रादि सुख, सेनापतित्व, मित्रों का आगमन तथा धन आदि की प्राप्ति होती है। अब देखिए कितना इसमें बताया गया, मतलब कहने का यही है कि शुक्र यदि केंद्र, त्रिकोण और लाभ भाव में हो, केंद्र, त्रिकोण और लाभ भाव जो है वो सबसे इंपॉर्टेंट भाव है। अगर शुक्र केंद्र, त्रिकोण और लाभ भाव में हो, उच्च का हो, स्व राशि का हो, मित्र राशि का हो, तो ऐसे में धन दान की प्राप्त होती है, प्राप्ति होती है, घर में लक्ष्मी कृपा होती है, संतान से सुख प्राप्त होता है और ग्रह में, ग्रहों में उत्सव होते हैं, ऑर्गेनाइजेशन में रिकॉग्निशन मिलती है, रिकॉग्निशन मिलती है इसके अंदर। तो इसलिए शुक्र का ये देखना जरूरी है क्या शुक्र हमारा केंद्र, त्रिकोण और लाभ भाव में बैठा है या नहीं बैठा है। इसके विपरीत यदि शुक्र छठे, आठवें या बारहवें भाव में हो, नीच राशि में हो, तो शुक्र की महादशा में षष्ठा अष्टम्यवे शुक्र नीचे व्या वह राशि है, मतलब कहते हैं कि छठे, आठवें और बारहवें भाव में शुक्र हो, नीच राशि में हो, या व्यय राशि के, व्यय राशि के मीन्स कि द्वादश भाव की राशि में हो, द्वादशेश की राशि में हो, यानी जिस राशि में ट्वेल्थ लॉर्ड बैठा हुआ है उस राशि में हो, छठे भाव में हो, आठवें भाव में हो, बारहवें भाव में हो, या शुक्र नीच का हो, या शुक्र जिस भाव में बारहवें भाव का लॉर्ड बैठा है उस राशि में हो, तो शुक्र की महादशा में अपने लोगों से शत्रुता प्राप्त होती है, महिलाओं से कष्ट होता है, व्यापार में हानि होती है, धन की हानि होती है, पत्नी एवं संतानों कष्ट होता है और स्वजनों को भी स्वजनों से भी आपको लड़ाई झगड़ा ही मिलता है, द्वेष प्राप्त होता है। तो ये देखना भी ज़रूरी है कि कहीं शुक्र आपकी पत्री में या शुक्र आपकी कुंडली में छठे, आठवें, बारहवें भाव में तो नहीं, या जो बारहवां भाव, जिस बारहवें भाव का स्वामी जिस राशि में बैठा है उस राशि में तो नहीं। अगर ऐसा है तो इस तरह की प्रॉब्लम्स हो सकती हैं। आत्मबंधुन जनद्वेषम दार वर्गादि पीड़न, यानी कि दार वर्गादि पीड़न मीन्स पत्नी से पीड़ा भी हो सकती है, अपने बंधुओं से द्वेष हो सकता है। ये सब चीजें आपको व्यवसाय में, व्यापार में आपको हानि हो सकती है, नष्ट हो सकता है व्यापार आपका। पशु हानि, पशु हानि मतलब ये तो एग्रीकल्चर के लिए बोला जाता था, गाँव में है, अगर कोई गाँव में रहते हैं, अपनी खेती करते हैं, तो उस केस में उनके लिए पशु हानि एप्लीकेबल रहेगा। तो वो सब चीजें इसके अंदर होती हैं। पत्नी संतानों को कष्ट होता है, स्वजनों को द्वेष आदि फल प्राप्त होते हैं। तो ये शुक्र की महादशा के फल थे। आने वाली videos में मैं आपको डिफरेंट डिफरेंट ग्रहों में डिफरेंट ग्रहों की अंतर्दशा के फल बताऊंगा। और तब तक के लिए नमस्कार, जय श्री कृष्णा। आपको पसंद आया हो तो काइंडली लाइक जरूर कीजिएगा। आपके लाइक से, आपके सब्सक्रिप्शन से मेरा मोटिवेशन बढ़ता है। धन्यवाद, जय श्री कृष्णा।